हेलो स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं 6th सेमेस्टर का economics का question paper जो अभी जुलाई में हुआ था। वो देखते हैं कौन-कौन से क्वेश्चंस आए हुए हैं इसमें। और किसी भी स्टूडेंट के पास अगर 6th सेमेस्टर का पॉल साइंस का question paper है तो प्लीज़ शेयर ज़रूर करें। टाइम 3 घंटे का है, मैक्सिमम मार्क्स हैं इसमें 80। आप अपना हर यूनिवर्सिटी में थोड़ा बहुत सिलेबस का डिफरेंस हो सकता है तो आप ये मैच कर लें। Economic development and policy in India, ये वाला ही सिलेबस है या नहीं आपकी यूनिवर्सिटी या कॉलेज में। Attempt 5 questions in all. Question number 1 is compulsory. Write brief notes on the following. English और हिंदी दोनों लैंग्वेजेस में आया हुआ है ये। प्राइमरी सेक्टर के बारे में बताना है, दूसरा है नेशनल इनकम के बारे में। तीसरा जो क्वेश्चन है सी का वो है इकोनॉमिक डेवलपमेंट के बारे में, density of population, under employment, inequality और नेक्स्ट है ग्लोबलाइजेशन, एफ ई आर ए के बारे में बताना है, cyclical unemployment, new economic policy. Hindi के लिए है प्राथमिक क्षेत्र, राष्ट्रीय आय, आर्थिक विकास, जनसंख्या का घनत्व, अल्परोज, अल्प रोजगार, असमानता, वैश्वीकरण, फेरा और नेक्स्ट है चक्रीय बेरोजगारी और लास्ट है नई आर्थिक नीति। यूनिट 1 इकाई 1 से जो क्वेश्चन है, question number 2, discuss the main features of Indian economy at independence. स्वतंत्रता के समय भारतीय अर्थव्यवस्था की मुख्य विशेषताओं की चर्चा कीजिए। क्वेश्चन नंबर 3 का write a note on trends in national income and per capita income in India. Bharat में राष्ट्रीय आय और प्रति व्यक्ति आय की प्रवृत्तियों पर एक टिप्पणी लिखिए। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है इकाई 2 से 4, what is the importance of human development in India. Bharat में मानव विकास का क्या महत्व है। What are the bread demographic features of India. Bharat की रोटी जनसांख्यिकीय विशेषता क्या है। क्वेश्चन नंबर 6 है इकाई 3 से, what is meant by unemployment, write the nature and types of unemployment in India. बेरोजगारी से क्या तात्पर्य है, भारत में बेरोजगारी की प्रकृति और प्रकार लिखिए। What structure changes were done in Indian economy after independence. स्वतंत्रता के बाद भारतीय अर्थव्यवस्था में कौन से ढांचे में परिवर्तन किए गए। इकाई 4 में से है what is meant by privatisation, explain the main features of privatisation in India. निजीकरण से क्या तात्पर्य है, भारत में निजीकरण की मुख्य विशेषताओं की व्याख्या कीजिए। और क्वेश्चन लास्ट का है explain the features of industrial policy 1991। औद्योगिक क्रांति 1991 की विशेषताओं की व्याख्या कीजिए। तो ये था डियर स्टूडेंट्स आपका सिक्स सेमेस्टर का economics का question paper. उम्मीद है ये आपकी हेल्प करेगा। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूले, ना भूलें और वीडियोस को शेयर ज़रूर कर देना सभी के पास।